नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। बात मई साल 1981 की है। राजीव गांधी अमेठी से लोकसभा के लिए उपचुनाव लड़ने वाले थे। वो अपने चुनाव क्षेत्र में घूम रहे थे। कुछ घंटों बाद उन्हें लखनऊ से दिल्ली की फ्लाइट पकड़नी थी, लेकिन तभी खबर आई कि 20 किलोमीटर दूर तिलोई में 30-40 झुग्गियों में आग लग गई है। उन्होंने लखनऊ जाने की बजाय अपनी कार का रुख तिलोई की तरफ मोड़ दिया। वहां उन्होंने जल गई झुग्गियों में रहने वालों को दिलासा दिया। इस बीच उनके पीछे खड़े संजय सिंह उनके कान में फुसफुसाते रहे, सर आपकी फ्लाइट मिस हो जाएगी। लेकिन राजीव ने लोगों से बात करना जारी रखा। जब वो सबसे मिल चुके तो उन्होंने संजय सिंह से मुस्कुराकर पूछा, यहाँ से लखनऊ पहुंचने में कितना समय लगेगा? सूत्र बताते हैं कि संजय सिंह ने जवाब दिया, कम से कम 2 घंटे, लेकिन अगर आप स्टीयरिंग संभालें तो हम 1 घंटे 40 मिनट में वहां होंगे। राजीव ने गाड़ी में बैठते ही कहा, उन तक खबर पहुंचा दीजिए कि हम 1 घंटे 15 मिनट में अमौसी हवाई अड्डे पहुंच जाएंगे। राजीव की कार इस तरह चली जैसे स्पेस शटल चलता है। तय समय से पहले राजीव हवाई अड्डे पर थे, लेकिन तेज गति से कार चलाने के शौकीन राजीव बहुत ही अनुशासित ढंग से विमान चलाते थे। शुरू में वो डकोटा चलाते थे, लेकिन बाद में वो बोइंग उड़ाने लगे थे। जब भी वो पायलट की सीट पर होते थे, कॉकपिट से सिर्फ उन अपना पहला नाम बताकर यात्रियों का स्वागत करते थे। उनके कैप्टन्स को भी निर्देश थे कि फ्लाइट के दौरान कभी भी उनका पूरा नाम ना बताया जाए। उस जमाने में उन्हें पायलट के रूप में 5000 रुपए तनख्वाह मिलते थे, जो एक अच्छा वेतन माना जाता था। जब राजीव गांधी इंजीनियरिंग का ट्राइपोस कोर्स करने कैम्ब्रिज गए तो वहां साल 1965 में उनकी मुलाकात इटली में पैदा हुई सोनिया गांधी से हुई और देखते ही उन्हें उनसे प्यार हो गया। वो दोनों एक ग्रीक रेस्टोरेंट में जाया करते थे। वहीं बता दें आपको कि सूत्रों के अनुसार राजीव ने रेस्तरां के मालिक चार्ल्स एंटनी को मनाया कि वो उन्हें सोनिया की बगल वाली मेज पर बिठा दें। एक अच्छे ग्रीक व्यापारी की तरह चार्ल्स ने उनसे इस काम के लिए दोगुने पैसे वसूले।
बाद में उन्होंने राजीव गांधी पर सिमी गरेवाल की बनाई फिल्म में कहा कि मैंने पहले किसी को इतने अधिक प्यार में नहीं देखा। जब राजीव कैम्ब्रिज में पढ़ते थे तो अपना खर्चा चलाने के लिए वो आइसक्रीम बेचा करते थे और सोनिया से मिलने साइकिल पर जाया करते थे। हालांकि उनके पास एक पुरानी फोक्सवैगन हुआ करती थी, जिसके पेट्रोल का खर्चा उनके दोस्त शेयर करते थे। राजीव और सोनिया की कैम्ब्रिज की मुलाकातों का जिक्र मशहूर पत्रकार रशीद किदवई ने सोनिया पर लिखी जीवनी में भी किया है। जी हाँ, सूत्र बताते हैं वर्सिटी रेस्टोरेंट में रोज कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के छात्रों का जमावड़ा लगता था। वो सब बियर पिया करते थे। उनमें से राजीव अकेले थे जो बियर को हाथ भी नहीं लगाते थे। तभी सोनिया की नज़र उस लंबे काली आंखों और मोहक मुस्कान वाले मासूम लड़के पर पड़ी। दोनों तरफ आकर्षण बराबर का था। राजीव ने पहली बार एक नैपकिन पर उनके सौंदर्य पर एक कविता लिखकर एक वेटर के जरिए सोनिया की तरफ भिजवाई थी। सोनिया उसे पाकर थोड़ी असहज हुई थी, लेकिन राजीव के एक जर्मन दोस्त ने, जो सोनिया को भी जानते थे, एक संदेश वाहक की भूमिका को बखूबी निभाया। रशीद किदवई आगे बताते हैं कि दिलचस्प बात यह है कि राजीव ने आखिर तक सोनिया को नहीं बताया कि वो भारत की प्रधानमंत्री के बेटे हैं। बहुत समय बाद एक अखबार में इंदिरा गांधी की तस्वीर छपी। तब राजीव गांधी ने सोनिया से कहा कि ये उनकी मां की तस्वीर है। तब कैम्ब्रिज में पढ़ने वाले एक भारतीय छात्र ने उन्हें बताया कि इंदिरा भारत की प्रधानमंत्री हैं। तब जाकर सोनिया को पहली बार पता चला कि वो कितने महत्वपूर्ण शख्स से इश्क फरमा रही हैं। ये जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और अपने सुझाव देना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी कहानी के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए SPN9news।